Welcome to TT preparation. आज हम देखने वाले हैं व्याकरण अनुवाद विधि या भंडारकर विधि। तो यह अत्यंत प्राचीन विधि है, अतः इसे परंपरागत विधि भी कहते हैं। ये जो है बहुत प्राचीन विधि और इसे परंपरागत विधि भी कहते हैं। प्राचीन काल में इस विधि की उत्पत्ति यूरोप में हुई थी। कहाँ हुई थी? यूरोप में। ये जो विधि है इसकी उत्पत्ति यूरोप में हुई थी। संस्कृत भाषा के शिक्षण के लिए इसका सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है, अतः इसे शास्त्रीय विधि भी कहते हैं। संस्कृत भाषा के लिए, संस्कृत भाषा के लिए जो है इसका सर्वाधिक प्रयोग किया जाता था और इसलिए इसको शास्त्रीय विधि भी कहते हैं। लॉर्ड मैकाले की शिक्षा नीति, लॉर्ड मैकाले की जो शिक्षा नीति थी, निष्पंदन प्रणाली 1835 के बाद इस विधि का नवीनीकरण कर दिया गया। लॉर्ड मैकाले की जो शिक्षा नीति थी उसके बाद में इस विधि का नवीनीकरण किया गया है। भारत में इस विधि का नवीनीकरण डॉक्टर रामकृष्ण गोपाल भंडारकर ने किया था, अतः इसे भंडारकर विधि भी कहा गया है। भारत में इसका जो नवीनीकरण है वो किसने किया था? डॉक्टर रामकृष्ण गोपाल भंडारकर ने किया था और उन्हीं के नाम पर इस विधि को भंडारकर विधि भी कहते हैं। ठीक है, भंडारकर ने इस विधि पर आधारित दो पुस्तकें भी, दो पुस्तकों की रचना की है। कौन कौन सी पुस्तकें हैं? तो एक पुस्तक है आपकी संस्कृत मंदिरांत, ठीक है, एंड सेकंड जो आपकी बुक, बुक है, दूसरी पुस्तक जो है वो है मार्गोपदेशिका। ये जो दो पुस्तकें हैं इनकी जो रचना है वो भंडारकर जी ने करी है और इसी विधि पर आधारित है। इस विधि में विद्यार्थियों को सबसे पहले नवीन भाषा के व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है। तो ये जो विधि है इसमें सबसे पहले जो विद्यार्थी रहते हैं उनको क्या करते हैं, नवीन भाषा के व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद में फिर उसके फिर उसके समक्ष मातृभाषा का कोई एक वाक्य प्रस्तुत किया जाता है। तो पहले क्या करेंगे कि पहले तो जो विद्यार्थी है उसके उससे क्या है कि नवीन भाषा का व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है। पहले जो विद्यार्थी है उसको नवीन भाषा के व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है और उसके बाद में फिर क्या है कि उसके समक्ष मातृभाषा के मातृभाषा का कोई एक वाक्य प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है, जिसका अनुवाद उसे नवीन भाषा में करना होता है। जैसे कि राम जाता है, ये एक भाषा हो गई, राम गोज ये दूसरी भाषा हो गई, राम जाता है एक भाषा हो गई, राम गोस दूसरी भाषा हो गई और रामम गच्छति ये हमारी तीसरी भाषा हो गई। ठीक है, जब विद्यार्थी से भाषा नवीन भाषा में अनुवाद करना सीख जाता है तो फिर उसे नवीन भाषा से मातृभाषा में अनुवाद करना सिखाया जाता है। जब जो हमारा स्टूडेंट है कोई, जब विद्यार्थी है वो अपनी नॉर्मल मतलब एक मातृभाषा से नवीन भाषा में अनुवाद करना सीख जाता है, पहले नॉर्मल भाषा से नवीन भाषा में अनुवाद करना सीखता है, तब जब वो सीख जाता है तो फिर उसे नवीन भाषा से मातृभाषा में अनुवाद करना सिखाया जाता है। जैसे he is going to school, ये हमारी एक भाषा हो गई। दूसरा जो है वह विद्यालय जा रहा है, ये दूसरी दूसरी भाषा हो गई। और स विद्यालयम गच्छति, ये तीसरी भाषा हो गई। पहली क्या हुई, he is going to school, दूसरी जो है हमारी वह विद्यालय जा रहा है, और तीसरी हो गई स विद्यालयम गच्छति। इस प्रकार विद्यार्थी एक से दूसरी भाषा में अनुवाद करना सीख जाता है। ठीक है, एक एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद जो करता है वो सीख जाता है। इस विधि से भाषा के साथ साथ विद्यार्थियों के को व्याकरण का भी ज्ञान प्राप्त हो जाता है। ये जो विधि है, इस विधि में क्या है कि विद्यार्थियों को भाषा के साथ साथ भाषा का ज्ञान तो होता ही है, उसी के साथ साथ व्याकरण का भी ज्ञान प्राप्त हो जाता है। इस विधि में व्याकरण संबंधित अंगूठियों पर बहुत अधिक ध्यान दिया जाता है। ठीक है, अब इसमें जो है इस इस विधि में इसके जो गुण है वो हम देखते हैं। तो इस विधि में जो गुण है यह है कि उच्च स्तर उच्च स्तर पर उपयोगी विधि है। ये जो विधि है उच्च स्तर पर उपयोगी विधि है। फिर जो है दूसरा, प्रतिभाशाली बालकों के लिए उपयोगी विधि है। प्रतिभाशाली की प्रतिभाशाली बालकों के लिए भी ये उपयोगी है। विद्यार्थियों में अनुवाद करने की कला का विकास हो जाता है। इस विधि से अगर आप पढ़ाते हैं तो विद्यार्थियों में जो है अनुवाद करने की कला का विकास हो जाता है। व्याकरण संबंधी अशुद्धियाँ दूर हो जाती है, क्योंकि इसमें जो है व्याकरण भी सिखाया जाता है, इसलिए जो व्याकरण से संबंधित अशुद्धियाँ रहती हैं उनका वो जो है दूर हो जाती हैं। मातृभाषा के आधार पर नवीन भाषा को सीखने में सरलता होती है। जो मातृभाषा है उसके आधार पर नवीन भाषा को सीखने में सरलता होती है। कम खर्चीली विधि है, ये जो विधि है ये कम खर्चीली विधि है। एक साथ एक से अधिक क्षेत्रों का ज्ञान प्राप्त होता है। इस विधि में एक साथ एक से अधिक क्षेत्रों का ज्ञान प्राप्त होता है। भारतीय संस्कृति के अनुकूल विधि है, ये जो विधि है भारतीय संस्कृति के अनुकूल विधि है। इस विधि से अध्यापक शिक्षण करने में अधिक रुचि लेते हैं। ये जो विधि है इसमें जो अध्यापक जो है, टीचर्स जो रहे हैं, वो पढ़ाने में अधिक रुचि लेते हैं। विद्यार्थियों को एक साथ अधिक भाषाओं का ज्ञान प्राप्त होता है। ये जो स्टूडेंट्स जो रहते हैं वो एक साथ अधिक भाषाएं सीख सकते हैं। हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी भाषा सीखने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जो हमारे हिंदी भाषी राज्य हैं उसमें इस विधि को सीखने के लिए इसका प्रयोग, इस विधि का प्रयोग किया जाता है। अब ये तो थे इसके गुण। अब जहाँ गुण की बात होती है वहाँ दोष भी आते हैं। तो इस विधि के जो कुछ दोष हैं, अब हम दोष देखेंगे कि इस विधि में जो है अध्यापक केंद्रित एवं एवं अमनोवैज्ञानिक विधि है। ये जो है, ये जो विधि है ये अध्यापक केंद्रित एवं अमनोवैज्ञानिक विधि है। प्राथमिक स्तर पर अनुपयोगी विधि है। ये जो विधि है इसका आप प्राथमिक स्तर पर उपयोग नहीं कर सकते हैं। कमज़ोर विद्यार्थियों के लिए अनुपयोगी विधि है। ये जो विधि है जो कमज़ोर विद्यार्थी उनके लिए ये विधि अनुपयोगी है। इस विधि से अध्यापक विद्यार्थियों का शोषण करते हैं। कहीं ना कहीं अगर इस विधि का आप उपयोग करते हैं तो विद्यार्थियों का शोषण होता है। विद्यार्थियों के मनोबल में कमी आती है। इस विधि का अगर आप उपयोग करते हैं तो विद्यार्थियों के मनोबल में कमी आ जाती है। इस विधि से अभ्यास की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। इस विधि से अगर आप पढ़ाते हैं तो इसमें अभ्यास की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, मतलब मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है इस विधि में। एक साथ अधिक भाषाओं को सीखने का बंधन होता है। इस विधि में जो है आप एक साथ एक अधिक भाषाओं को आप सीखने का आपके पास बंधन होता है, आपको सीखना ही पड़ेगा। ये जो है कोई रोचक विधि नहीं है। इसमें जो है बहुत कम लोगों को मतलब इंटरेस्ट आता है। ठीक है, इस विधि से विद्यार्थी नवीन भाषा को पढ़ना न विद्या जो ये जो विधि है इससे जो विद्यार्थी नवीन भाषा को पढ़ना न लिखना तो सीख जाता है, किंतु बोलना कभी नहीं सीख पाते। ये जो विधि है इससे जो विद्यार्थी है न, जो नई भाषा है, नवीन भाषा है, उसको पढ़ना और लिखना तो सीख जाएंगे, लेकिन उस उसको बोलना नहीं सीख पाएंगे। वर्तमान में यह विधि अप्रभावी है, इसका स्थान प्रत्यक्ष विधि ने ले लिया है। तो ये जो वर्तमान आज की जो स्थिति है उसमें जो यह विधि है यह अप्रभावी है, क्योंकि इस, इसका जो स्थान है वो प्रत्यक्ष विधि ने ले लिया है।